नमस्ते दोस्तों, Life Means More में आप सबका फिर से स्वागत है। दोस्तों, जब तक हम कोशिश नहीं करते तब तक जीवन शैली में बदलाव असंभव लगता है। शाकाहारी जीवन शैली चुनकर आप खुद में काफी बदलाव ला सकते हैं। अपने आहार से अंडे और डेयरी सहित पशु उत्पादों को कम करना और अधिक सब्जियां खाना निश्चित रूप से प्रेरणादायक है, क्योंकि शाकाहारियों के लिए भोजन के कई विकल्प उपलब्ध हैं। न केवल आप कई भारतीय शाकाहारी व्यंजन खा सकते हैं जिन्हें आप पहले से ही पसंद करते हैं, बल्कि आप विभिन्न प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय व्यंजन भी आजमा सकते हैं। शाकाहारी जीवन शैली को सफलतापूर्वक अपनाने के लिए धीरे-धीरे कोशिश करें। इसलिए आज के वीडियो में मैंने कुछ टिप्स और सुझाव दिए हैं जो आपको शाकाहारी बनने में मदद कर सकेंगे। पहली टिप है, अपने घर में सही वस्तुओं का भंडार रखें। जब आप पौधे से बने पदार्थों से आधारित जीवन शैली चुनते हैं तो आपके घर का खाद्य भंडार महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। शाकाहारी होने से पहले उन चीज़ों को बदले जिन्हें आप अपने आहार में नहीं लेना चाहते हैं और जिन वस्तुओं को आप खा सकते हैं। सभी मैक्रोन्यूट्रिएंट श्रेणियों के पोषक पदार्थों को स्टॉक करना जरूरी है। अपने भोजन में साबुत अनाज, बीन्स, फलियां, नट्स, बीज और टोफू शामिल करें। बादाम और अखरोट, ऑलिव ऑयल, एवोकाडो जैसी चीज़ों को चुनकर अपना स्वस्थ दैनिक आहार प्राप्त करें। प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए अपने आहार में बीन्स और फलियां शामिल करें। वनस्पति पर आधारित पदार्थों के विकल्पों को तैयार करने, स्टोर करने और उपयोग करने के बारे में पढ़ें। व्यंजनों के साथ प्रयोग करें और आकर्षक लगने वाले विकल्पों को चुनकर एक मेनू बनाएं। कुछ झटपट और आसान शाकाहारी भोजन से परिचित हो जाए और उन्हें बनाने का आनंद ले। गाय के दूध की जगह बादाम या सोया मिल्क का इस्तेमाल करें। दूसरी टिप है, झूठी बातों पर विश्वास ना रखें। हमारे आसपास बहुत सारी जानकारी उपलब्ध है और आज की सोशल मीडिया की दुनिया में आपको बहुत सारी गलतफहमियां फैलाने वाली बातें भी मिल सकती है। बहुत से लोग शाकाहारी जीवन शैली के फायदे और नुकसान के बारे में प्रचार करते हैं, लेकिन एक बार जब आप शाकाहारी बनने का फैसला कर लेते हैं तो बिना डगमगाए अपने फैसले पर अड़े रहे। शाकाहारी होने के अपने निर्णय के प्रति सुनिश्चित रहे और शाकाहारी होने के पीछे अपने तर्क को समझे, क्योंकि यह निर्णय आपके स्वास्थ्य, नैतिक या किसी अन्य कारणों से हो सकता है। आपका दृष्टिकोण आपके निर्णय पर अमल करने में मददगार होना चाहिए।
तीसरा मुद्दा है संशोधन करें और सीखें। शाकाहारी जीवन शैली अपनाने के बारे में बहुत सारी जानकारी उपलब्ध है। आपको शोध करने और अपने विकल्पों के बारे में जानने के लिए समय और संसाधनों का उचित इस्तेमाल करना चाहिए। वनस्पति आधारित जीवन शैली से मिलने वाले पोषण के बारे में जानकारी इकट्ठा करें। यदि आप डेयरी, पनीर, चॉकलेट और मांस पसंद करते हैं तो आपको स्विच करना थोड़ा मुश्किल होगा। अपने पसंदीदा खाद्य पदार्थों को खोजने और उनके विकल्प बनाने पर ध्यान दें, ताकि आप डेयरी या मांस ना खा सकें। जब आप शाकाहारी जीवन शैली अपनाते हैं तो आपकी स्वाद कलियों को चुनौती मिलती है। इसलिए इन परिवर्तनों का स्वागत करें और सब कुछ सीखें। विकल्पों को स्वीकार करने और विकल्पों का आनंद लेने के लिए खुद को प्रशिक्षित करें। चौथा पॉइंट है धीरे धीरे शुरुआत करें। एक बार जब आप अपना लक्ष्य जान जाते हैं तो आप अपनी गति से आगे बढ़ सकते हैं। जब परिवर्तन करने की बात आती है तो हर किसी का एक अलग दृष्टिकोण होता है। कुछ को रातों रात परिवर्तन स्वीकार करना आसान लगता है और कुछ धीरे धीरे परिवर्तन को स्वीकार करते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप सप्ताह में दो से तीन बार मांस खाते हैं तो इसे सप्ताह में एक बार खाने पर स्विच करें। आप एक समय में शाकाहारी भोजन भी कर सकते हैं। पहले सप्ताह शाकाहारी नाश्ते के साथ शुरू करें। अगले सप्ताह दोपहर का भोजन शाकाहारी करें और इस तरह धीरे धीरे शुरुआत करें। चाय और कॉफ़ी जैसे पेयों को कम करने से पहले पौधे के दूध को इस्तेमाल करके देखें। अपने फ्रिज को सही विकल्पों के साथ स्टॉक करें। कई खाद्य पदार्थों के लिए शाकाहारी विकल्प मिल सकते हैं, इसलिए आपको अपनी पसंदीदा चीज़ों का त्याग करने की ज़रूरत नहीं है। रेस्टोरेंट में भोजन करते समय अपने लिए कोई अच्छा सा शाकाहारी मेनू चुन सकते हैं। और हमारा पांचवा पॉइंट है, शाकाहारी लोगों के समुदाय का सक्रिय हिस्सा बने। पूरी दुनिया में शाकाहारी आंदोलन तेजी से बढ़ रहा है। याद रखें कि आपके आसपास के कई समुदाय आपकी जीवन शैली में बदलाव के दौरान आपकी सहायता कर सकते हैं। यदि आपके कोई प्रश्न, समस्याएँ हैं तो ऐसे समुदाय से संपर्क करें। शाकाहारी समुदाय के लोगों से मिलकर संदेह दूर हो सकते हैं और आपको समाधान भी मिल सकता है। जिन्होंने शाकाहारी जीवन शैली में सफलतापूर्वक परिवर्तन किया है, ऐसे लोगों से बात करें। आप वेबसाइट से बहुत सारी जानकारी एकत्र कर सकते हैं जो सकारात्मक रूप से आपकी मदद कर सकती है और खुद को शाकाहारी जीवन शैली अपनाने के लिए प्रेरित कर सकती है। तो दोस्तों, वीगन Lifestyle के फायदों को समझना बहुत मददगार है। जानवरों के उत्पादनों को कैसे बनाया जाता है और इस प्रक्रिया में शामिल लागत और प्रथाओं के बारे में खुद को शिक्षित करें। महत्वपूर्ण बात यह है कि शाकाहारी बनने के अपने कारण तय करें और वीडियो में दिए गए इन टिप्स को ज़रूर फॉलो करें। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिए। Keep watching. Thank you.